हेलो दोस्तों, नमस्कार। ओनली सिविल्स गुरु में आपका स्वागत है। I hope आप सभी अच्छे होंगे। तो दोस्तों आज हम Budget को डिस्कस करने जा रहे हैं। जो भी Budget में हुआ है, क्या-क्या एग्जाम पर्सपेक्टिव से बहुत इंपॉर्टेंट है, वो सब हम आप डिटेलिंग में आपको बताने जा रहे हैं। यानी पूरा डिटेलिंग में एक पूरा समराइज करने के बाद बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट्स, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस या जो जो एग्जाम पर्सपेक्टिव से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो हम आज डिटेल करने जा रहे हैं इसमें दोस्तों, ठीक है। तो देखो Budget एक्चुअल में क्या है, अगर इसका कॉन्स्टिट्यूशन प्रोविज़न देखें, संवैधानिक प्रोविज़न देखें तो ये थोड़ा डिफरेंट है कि Budget एक्चुअल में क्या है, गिवन है कि नहीं। तो अगर कॉन्स्टिट्यूशन में देखा जाए, संविधान में देखा जाए तो Budget नाम का कोई वर्ड कॉन्स्टिट्यूशन में है ही नहीं। यानी कि Budget नाम का कोई भी ऐसा वर्ड किसी भी आर्टिकल या किसी भी संवैधानिक तरीके से ऐड है ही नहीं। इसको आर्टिकल 112 के अंदर में, आर्टिकल 112 के अंडर में दोस्तों, 112 के अंडर में इसको ANNUAL FINANCIAL STATEMENT बोला जाता है। क्या बोला जाता है? ANNUAL FINANCIAL STATEMENT बोला जाता है इसको, ANNUAL FINANCIAL STATEMENT कहा जाता है Budget को दोस्तों, ठीक है। अब सबसे पहले बात करते हैं कि Budget स्टार्ट कब हुआ था दोस्तों, Budget की शुरुआत कहाँ से हुई दोस्तों। Budget की शुरुआत हुई अगर बात करें 7 अप्रैल, कहाँ से हुई? 7 अप्रैल 1860 से, यानी कि 7 अप्रैल 1860 से ये Budget की शुरुआत हुई कि इस स्कॉट के जो है ना, स्कॉटिश के इकोनॉमिस्ट थे, यानी स्कॉटिश अर्थशास्त्री और जिनको राजनेता भी कहा जाता था, जिनका नाम था जेम्स विल्सन। इन्हें ब्रिटिश क्राउन के सामने इस Budget को पेश किया। पहला Budget जो है कब हुआ? 7 अप्रैल 1860 को पेश किया गया दोस्तों, ठीक है। तो ये हमारा था पहला Budget, कब किया गया? 7 अप्रैल 1860 को दोस्तों। जैसे मैंने बताया अंडर आर्टिकल 112 में क्या है, इसको गिवन है ANNUAL FINANCIAL BUDGET के तौर पे। अगर हम वहीं देखें इसका कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन देख लेते हैं एक बार, तो देखो आर्टिकल 266 में दोस्तों, आर्टिकल 266 में ये गिवन है, जो कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल है उसमें गिवन है कि पार्लियामेंट अप्रूव करेगा जो पैसे को निकालने के लिए, यानी कि C F I, consolidated fund of India से। ये आर्टिकल 266 में गिवन है। जैसा कि मैंने पहले बताया कि Budget नाम का कोई भी वर्ड कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन नहीं है। इसको क्या बोला जाता है? A F S. A F S मतलब ANNUAL FINANCIAL STATEMENT बोला जाता है दोस्तों। और ये किसके अंडर में है? आर्टिकल 112 में एनुअल फाइनेंशियल Budget आपका जो है ANNUAL FINANCIAL STATEMENT गिवन है दोस्तों। आर्टिकल 112 से लेके 117 तक दोस्तों फाइनेंशियल जितने भी मैटर हैं कॉन्स्टिट्यूशन में ये डील करते हैं आर्टिकल 112 से 117 के बीच में दोस्तों, ठीक है।
अब हम बता दें आपको कि Budget की जो पेशकश है किसके द्वारा की जाती है, क्योंकि Budget पे कई बार क्या होता है कि किसके द्वारा बनाया गया, आप जानते हैं, फाइनेंस मिनिस्ट्री को आप सब कुछ जानते हैं, लेकिन Budget जो है इसको बनाने के लिए, प्रिपेयर करने के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल है? तो Budget division of the department of economic affairs नाम का एक डिपार्टमेंट है कि फाइनेंस मिनिस्ट्री के अंडर में एक नोडल बॉडी है दोस्तों। क्या है? डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर दोस्तों, यानी कि budget division of the department of economic affairs, ये फाइनेंस मिनिस्ट्री के अंडर में एक बॉडी है जो Budget को प्रिपेयर करने का काम करती है दोस्तों। और इस बार का Budget लास्ट ईयर से और कम टाइम में इसको एकोमुलेट किया गया, यानी कि इसका जो है बहुत कम वर्ड्स में, यानी कि फ्यूअर वर्ड्स में निर्मला सीतारमन जी ने इसको क्या किया, सेट किया। ये एक रिकॉर्ड है, सबसे कम टाइम में लगभग 93 मिनट्स में इस Budget को कंप्लीट कर दिया गया दोस्तों। ठीक है, अब देखो आगे बढ़ते हैं, Budget की मुख्य विशेषताओं के बारे में बात कर रहे हैं, वित्त मंत्रालय Budget विभाग। उससे पहले कुछ और चीज़ें मैं आपको बता देता हूँ दोस्तों। बात करते हैं इंडिया का, यानी कि इंडिपेंडेंट इंडिया का पहला Budget कब प्रपोज किया गया था, यानी कब प्रेजेंट किया गया था। तो जो है फ्रीडम के बाद इंडिया का जो है पहला Budget 26 नवंबर 1947, कब? 26 नवंबर 1947 को फाइनेंस मिनिस्टर थे, तत्कालीन वित्त मंत्री थे आर के षणमुखम चेट्टी ने पेश किया था। ये भी एक क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है। नाम क्या है? आर के सन <coughs> सॉरी मुखम चेट्टी, आर के षणमुखम चेट्टी ने स्वतंत्र भारत का पहला Budget 26 नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को प्रेजेंट किया था दोस्तों। ठीक है, अब दोस्तों सबसे ज़्यादा ध्यान कहाँ रखता है इंसान? इनकम टैक्स पे ध्यान है। इनकम टैक्स के स्लैब्स क्या हैं? तो जो इस बार के न्यू टैक्स स्लैब्स हैं वो एज it is हैं, कुछ ज़्यादा चेंजेस कुछ है ही नहीं, यानी कि अप टू फाइव लाख आपको कुछ नहीं देना है। आपकी इनकम अगर पाँच लाख रुपए तक है तो आपको जीरो परसेंट क्या देना है, इनकम टैक्स देना है। वहीं ढाई लाख पे यानी कि पाँच लाख से लेकर अगर आपकी इनकम साढ़े सात लाख रुपए है तो आपको दस परसेंट क्या देना है, इनकम टैक्स देना है दोस्तों। वहीं साढ़े सात लाख से आपकी इनकम दस लाख है तो आपको पंद्रह परसेंट देना है दोस्तों। दस लाख से साढ़े बारह लाख है तो आपको बीस परसेंट, और साढ़े बारह लाख से पंद्रह लाख रुपए है तो पच्चीस परसेंट इनकम टैक्स आपको भरना पड़ेगा। वहीं पंद्रह लाख और उससे एबव है तो आपको तीस परसेंट इनकम टैक्स देना होगा दोस्तों। ठीक है, ये थे आपके न्यू टैक्स स्लैब जो लास्ट ईयर भी थे, तो इसमें कोई खास चेंज नहीं किया गया है, हमने सारे टैक्स स्लैब आपको बता दिए हैं। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। इस बार दोस्तों Budget को दो पार्ट में, यानी कि पार्ट ए और पार्ट बी, उसमें कन्वर्ट किया गया है, पार्ट ए और पार्ट बी में। हम बात करते हैं पार्ट ए की दोस्तों।
इस बजट में इंडिया की जो इकोनॉमिक ग्रोथ एस्टिमेट की गई है, यानी कितनी की गई है, जो ग्रोथ रेट है वो 9.2 परसेंट यानी कि 9.2 परसेंट इंडिया की ग्रोथ रेट को लाया गया है। जो लार्ज इकोनॉमीज हैं उस बेस पे इंडिया का इकोनॉमिक ग्रोथ करीब 9.2 परसेंट रहने वाला है। जैसे याद रखना दोस्तों, ये डेटा 9.2 परसेंट रहने वाला है। दूसरा है 60 लाख नए जॉब पीएलआई यानी कि प्रोडक्टिविटी लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम्स में जो 14 सेक्टर में वो क्रिएट करने जा रहे हैं लोग। और पीएलआई स्कीम के थ्रू दोस्तों एडिशनल प्रोडक्शन की जो है पोटेंशियल है वो कितना है, 30 लाख करोड़ रुपए है। कितना? 30 लाख करोड़ का एडिशनल प्रोडक्शन हो सकता है दोस्तों। वहीं हमारी आज़ादी के 2022 में 75 साल 75 ईयर्स कंप्लीट हो रहे हैं, इसलिए क्या होगा कि जो 25 ईयर के लिए अमृत काल को एंटर कराया गया है, यानी कि अमृत काल जो चल रहा है 75 ईयर्स में कंप्लीट हो जाएंगे इस साल 2022 में। तो 25 year long lead up to India last, क्योंकि इस साल 75 साल हो रहे हैं और अगले 25 साल में इसको 100 ईयर्स हो जाएंगे, यानी कि अगले 25 साल की बात हो रही है। तो इसलिए क्या है, सब बजट प्रोवाइड ने चार प्रायोरिटीज़ को हाईएस्ट प्रायोरिटीज़ रखा है, यानी कि चार प्रायोरिटीज़ सबसे हाईएस्ट हैं। अभी हम आपको बताएंगे नेक्स्ट लेवल पे। तो 75 ईयर कंप्लीट कर चुके हैं 2022 में, इसलिए 25 साल का अगला यानी लॉन्ग लीड बजट को बनाया इन्होंने। 25 साल की थॉट ऑफ प्रोसेस को सोचते हुए बजट को तैयार किया गया दोस्तों, ठीक है। अब चार जो प्रायोरिटीज हैं अमृतकाल की वो कौन कौन सी हैं? नंबर एक पीएम गति शक्ति, नंबर दो इंक्लूसिव डेवलपमेंट, नंबर तीन productivity enhancement and investment, sunrise opportunities, energy transition and climate action, और चौथा है फाइनेंसिंग ऑफ इन्वेस्टमेंट दोस्तों। तो ये चार प्रायोरिटीज इस बार के बजट में रखी गई है दोस्तों, ठीक है। हम बात करते हैं गोल ऑफ अमृतकाल। अब समझो क्या है, प्रमुख विशेषताएं समझते हैं दोस्तों क्या रही हैं। देखो अमृतकाल के लक्ष्य, आप जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि पिचहत्तर ईयर्स 2022 में हमें कंप्लीट होना जा रहे हैं 15 अगस्त को, 15 अगस्त 2022 को हमारे 75 साल कंप्लीट हो जाएंगे, इसलिए अमृतकाल का गोल रखा गया, यानी अमृतकाल के लक्ष्यों को रखा गया दोस्तों। तो अमृतकाल के लक्ष्यों की कुछ विशेषता हैं, ये समझो। नंबर एक पे है कि विकास एवं समग्र समावेशी कल्याण पर ध्यान का केंद्रण हो गया, यानी focus on growth and all एक इंक्लूसिव वेलफेयर के लिए रखा जाएगा। क्या इसका एक टारगेट है दोस्तों, एक लक्ष्य है। और दूसरा टारगेट है दोस्तों प्रौद्योगिकी जनित विकास, सॉरी टेक्नोलॉजी के साथ विकास, ऊर्जा संक्रांति और जलवायु परक कार्य को प्रोत्साहन, यानी कि promoting technology Enable development, energy transition and climate action. तीसरा दोस्तों, निजी निवेश से प्रारंभ होकर बहुतायत सार्वजनिक पूंजी निवेश तक चलने वाला सचक्र। सचक्र मतलब एक होता है वर्चुअस साइकिल, यानी कि वो वर्चुअस तरीके से चलेगा, यानी कि virtuous cycle starting from private investment crowded in by public capital investment. तो ये थे दोस्तों आपके अमृत काल के लक्ष्य जो मैंने आपको बताए। अब देखो जो चार एरिए हैं मैं जो बात कर रहा था, जो चार प्राथमिकताएं दी गई हैं वो कौन कौन सी हैं। ये चार प्राथमिकताएं हैं। नंबर एक पीएम गति शक्ति, नंबर दो समावेशी विकास यानी इंक्लूसिव डेवलपमेंट, और नंबर तीन निवेश का वित्त पोषण यानी कि फाइनेंशियल ऑफ इन्वेस्टमेंट, और नंबर चार है उत्पादकता संवर्धन और निवेश, उदीयमान अवसर, ऊर्जा संक्रांति और जलवायु परक कार्य, यानी कि क्या है promoting technologies, enable development, energy transition and climate action दोस्तों। ठीक है, ये सारी चीज़ें इसमें इंक्लूड हो गई हैं। चार प्राथमिकताएं हैं, ये चार प्रायोरिटी सेक्टर्स हैं। अब दोस्तों ये प्राथमिकता हो गई। अब आप देख सकते हो, देखो अर्थव्यवस्था की बहाली, देश की प्रतिरोधक क्षमता की गोतक, यानी कि जो कोविड से जिस तरीके से हमने जूझा है देश को, इकोनॉमी से निकाला है या निकल रहा है देश, ये उसकी बहाली से लेके यानी उससे उसकी क्षमता से लड़ने के लिए हमें हमारी इकोनॉमी को बढ़ाने के लिए आप ग्राफ देख सकते हो किस तरीके से है। आप जिस तरीके से ये जो ब्लू है जीडीपी को दिखा रहा है और ये हमारे जीवीए को यानी कि ग्रॉस वैल्यू एडेड को दिखा रहा है दोस्तों। ठीक है, तो किस तरीके से ये ग्राफ हमारे क्वार्टर्स में दिखता है, इस तरीके से किस तरीके से तेज़ी से बढ़ रहा है, यानी कहीं ना कहीं हमारी अर्थव्यवस्था जो है बहाल हो रही है दोस्तों, कहीं ना कहीं अर्थव्यवस्था हमारी मजबूत होकर निकल रही है। भारतीय अर्थव्यवस्था सतत बहाली का प्रदर्शन आप देख सकते हो दोस्तों। देखो ये पूरा मैप है। कोविड नाइन्टीन वैक्सीन कवरेज कितने हैं, तो ये जो दिसंबर 21 के लास्ट ईयर में कितना परसेंट हुआ है, यानी आप देख सकते हो कितने परसेंट पॉपुलेशन को। ब्लैक वाला है वो दिखा रहा है percent of adult population with first dose, और ये दिखा रहा है परसेंट ऑफ एडल्ट यानी कि जो रेड वाला है डॉट डॉट, ये जो परसेंटेज है वो सेकेंड डोज की पॉपुलेशन को दिखा रहा है। यानी ओवरऑल देखा जाए तो अब तक 69.8% लोग जो है सेकेंड डोज यानी कि दोनों डोज ले चुके हैं, और करीब 93% लोग फर्स्ट डोज ले चुके हैं दोस्तों। ठीक है, और डेफिसिट का ट्रेंड देख सकते हो, तीन तरह का डेफिसिट है, नहीं दिखा रहा है, इफेक्टिव फाइनेंशियल डेफिसिट है और प्राइमरी डेफिसिट है और फाइनेंशियल डेफिसिट है। तो इस तरीके से ये इतना ज़्यादा डीप नहीं करना ज़रूरत नहीं है आपको, सीपीआई वगैरह का ये बाद में डिटेल करेंगे दोस्तों। ठीक है, अब आते हैं पीएम गति शक्ति। अब है क्या पीएम गति शक्ति जो व्यवस्था, जिसमें चार प्रायोरिटी सेक्टर है, इसमें नंबर एक है पीएम गति शक्ति। देखो पीएम गति शक्ति में दोस्तों सात इंजनों वाला एक तरीके से सात इंजन एक जोड़ दिए गए हैं इसमें। वैसे देखा होगा पीएम गति शक्ति 2020-21 में लेके आया गया था, जिसमें करीब 16 करोड़ का बजट क्या किया गया था, अलॉट किया गया था। तो सात इंजनों यानी कि बात करें तो क्या है, सड़क, रेल, एयरपोर्ट, पोर्ट, सार्वजनिक परिवहन, जलमार्ग और लॉजिस्टिक अवसंरचना से संचालित होंगे दोस्तों। क्या क्या है, रोड है, railway, airport, port, mass transport, waterways and logistics infrastructure दोस्तों। ठीक है, तो क्या है, ये सात पीएम गति शक्ति के इंजन है जो इसको क्या करने वाले हैं, रन करने वाले हैं, इसको चलाने वाले हैं। आप इस तरीके से डेवलप करोगे, इस तरीके का इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करोगे। दूसरा है राष्ट्रीय मास्टर प्लान, जिसका उद्देश्य विश्व स्तरीय, यानी कि इसका उद्देश्य क्या है, आपको वर्ल्ड स्तर पर, वर्ल्ड लेवल पर आधुनिक अवसंरचना तथा लॉजिस्टिक सक्रिय करना दोस्तों, यानी कि ये सारी चीज़ें करना, ये जो पीएम गति शक्ति का नेशनल मास्टर प्लान है दोस्तों। इन या कि जो प्रोजेक्ट की पर्टेनिंग है, ये जो सात इंजन है वो क्या करेंगे, national infrastructure pipeline, it will be align with PM Gati Shakti framework. ठीक है, तो ये राष्ट्रीय मास्टर प्लान है पीएम गति शक्ति का दोस्तों। ठीक है, दूसरा है रोड ट्रांसपोर्ट आपका कितना है, नहीं आप देख रहे हैं एक्सप्रेस वे के लिए मास्टर प्लान तैयार करना 2022-23 में करीब करीब पच्चीस हज़ार किलोमीटर राष्ट्रीय राजमार्गों का काम पूरा किया जाएगा। कितना, पच्चीस हज़ार किलोमीटर राष्ट्रीय राजमार्गों का काम पूरा किया जाएगा दोस्तों। ठीक है, वहीं बीस हज़ार करोड़ को है इसमें मोबिलाइज किया जाएगा, किसमें, नेशनल हाईवे नेटवर्क एक्सपेंशन में दोस्तों। ठीक है, दूसरा है यूनिफाइड लॉजिस्टिक इंटरफेस प्लेटफॉर्म, जिससे सभी मोड ऑपरेटरों में डाटा विनिमय हो सकेगा, ये तैयार किए जाएंगे। यात्रियों को निर्बाध यात्रा के लिए अपने सोर्स मोबिलिटी स्टैक्स तैयार किए जाएंगे। और दोस्तों ट्रिपल पी यानी कि पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत चार मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क की स्थापना की जाएगी, जिसके लिए 2022-23 में ठेके दिए जाएंगे। क्या दिए जाएंगे, ठेके दिए जाएंगे, यानी कि उसकी इम्प्लीमेंटेशन किया जाएगा चार मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क का दोस्तों। ठीक है, वहीं इंटीग्रेटेड तरीके से यानी एकीकृत पोस्टल और रेलवे नेटवर्क को, जिससे पार्सलों को प्रेषण में यानी कि जो पार्सल भेजने में आसानी हो, सुविधा हो जाए, ये तैयार किए जाएंगे। One station one product concept को लेके आया जाएगा। इससे क्या होगा, लोकल बिजनेस को और सप्लाई चेन को हेल्प मिलेगी दोस्तों। वहीं कवच क्षेत्र के अंदर 2000 किलोमीटर, जो कवच क्षेत्र का विस्तार है, 2000 किलोमीटर का रेलवे नेटवर्क तैयार किया जाएगा दोस्तों। ठीक है, जिससे क्या होगा, इंडिजिनियस यानी कि लेवल पर वर्ल्ड क्लास टेक्नोलॉजी तैयार होगी दोस्तों। वहीं नई जनरेशन के लिए 400 वंदे भारत ट्रेन रेलगाड़ियाँ, क्या है, 400 नई जनरेशन के लिए वंदे भारत ट्रेन्स मैन्युफैक्चर की जाएंगी अगले तीन सालों में दोस्तों। नेक्स्ट थ्री इयर्स में क्या होगा, 400 वंदे भारत ट्रेन्स तैयार की जाएंगी दोस्तों।
वहीं 100 PM Gati Shakti cargo terminals for multi modal logistic के लिए नेक्स्ट नेक्स्ट थ्री इयर्स में डेवलप किए जाएंगे दोस्तों, समझ रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें तैयार की जाएंगी, ये बजट के प्रावधान थे। अब दूसरी बात ये आती है कि ठीक है, अभी क्या है दोस्तों, पर्वतमाला, जो पर्वतमाला प्रोजेक्ट के अंदर क्या है, नेशनल रोपवे डेवलपमेंट प्रोग्राम चलाया जाएगा ट्रिपल पी मॉडल के अंदर, ठीक है। और 2022-23 में दोस्तों एक कॉन्ट्रैक्ट के थ्रू, एक ठेके के थ्रू, एक संविदा पर थ्रू आठ रोपवे, कितने, आठ रोपवे प्रोजेक्ट तैयार किए जाएंगे 60 किलोमीटर लेंथ के। कितने, 60 किलोमीटर लेंथ है, लेंथ लंबाई, यानी कि 60 किलोमीटर लंबे, जिससे क्या होगा आपका इकोनॉमिक ग्रोथ होगी, उसके साथ टूरिज्म के साथ साथ इकोनॉमिक ग्रोथ भी होगी दोस्तों, ठीक है। अब आते हैं इंक्लूसिव डेवलपमेंट एग्रीकल्चर पे, ये बाद में देखेंगे। ये देखो थोड़ा और है, सार्वजनिक शहरी परिवहन और रेलवे स्टेशनों के बीच मल्टी मॉडल संपर्क होगा। <coughs> दूसरा, परंपरागत जो है सड़कों के दीर्घकालिक विकल्प के रूप में नेशनल रोपवेज डेवलपमेंट प्लान, जो मैंने अभी बताया कि 60 किलोमीटर किया जाएगा। तो वहीं अब संरचनात्मक परियोजना के लिए क्षमता निर्माण तैयार किए जाएंगे दोस्तों, जो इंफ्रास्ट्रक्चर योजना है, ठीक है। ये था आपका पीएम गति शक्ति का। अब आते हैं इंक्लूसिव डेवलपमेंट पे, यानी कि कृषि के बारे में, कृषि एवं खाद्य प्रसंस्करण के बारे में दोस्तों, ठीक है। अब समझो, कृषि एवं खाद्य संस्करण में दोस्तों दो दशमलव तीन सात लाख करोड़ रुपए डायरेक्ट पेमेंट किया जाएगा डीबीटी के थ्रू। कितने, एक दशमलव छः तीन करोड़ फार्मर्स के खाते में। किसके लिए दोस्तों, गेहूं और क्या चावल के प्रोक्योरमेंट के लिए दोस्तों। उसके बाद केमिकल फ्री नेचुरल फार्मिंग को प्रमोट किया जाएगा, ठीक है दोस्तों। उसके बाद नाबार्ड जो है, क्या है, नाबार्ड फैसिलिटेट करेगा, यानी कि फंड प्रोवाइड कराएगा किसके लिए, फाइनेंशियल स्टार्टअप जो एग्रीकल्चर और रूरल एंटरप्राइजेज के लिए, यानी कि फाइन जो है कौन, नाबार्ड जो है डायरेक्ट तो किसानों को नहीं दे सकता, लेकिन वो क्या करेगा, एक capital to finance capital provide कराएगा आपको अगर फाइनेंशियली स्टार्टअप तैयार करना है एग्रीकल्चर और रूरल एंटरप्राइजेज में दोस्तों। वहीं किसान ड्रोन्स जो हैं, सॉरी किसान जो ड्रोन है, क्या है, किसानों के लिए ड्रोन, जो ड्रोन होते हैं, ड्रोन्स प्रोवाइड किए जाएंगे क्रॉप, क्रॉप उनकी जो फसल का असेसमेंट करना है या उसका डिजिटाइजेशन करना है, लैंड रिकॉर्ड करना है कि लैंड को रिकॉर्ड करना है किस तरीके से है, या इंसेक्टिसाइड पे स्प्रे करना है या कुछ न्यूट्रिएंट डालना है, तो आप ड्रोन के थ्रू कर सकते हो। तो किसान ड्रोन्स प्रोवाइड किए जाएंगे एग्रीकल्चर में दोस्तों, समझे। अब देखो ये क्या कह रहे हैं, गंगा नदी से सटे कृषक भूमि से प्रारंभ होने वाले रसायन मुक्त प्राकृतिक कृषि का प्रोत्साहन, जैसे कि मैं बताया कि केमिकल फ्री नेचुरल फार्मिंग को प्रमोट करेगा देश। दूसरा, जो कदन उत्पादन के फसलोपरांत मूल्य संवर्धन, उपभोग और ब्रांडिंग को प्रोत्साहन मिलेगा। उसके बाद ट्रिपल पी मोड में किसानों को डिजिटल और हाईटेक सेवाओं की उपलब्धता होगी। जैसे कि मैंने बताया, किसान ड्रोन्स मिलेंगे आपको, आपकी फसल के लिए असेस करना है, डिजिटाइजेशन करना है या लैंड रिकॉर्ड करनी है, आपको न्यूट्रिएंट का स्प्रे करना है, इंसेक्टिसाइड का स्प्रे करना है इसके लिए। उसके बाद किसानों की सहायता के लिए किसान ड्रोन्स का उपयोग जो मैं अभी बता चुका हूँ। कृषि स्टार्टअप के लिए जैसे कि मैंने बताया कि नाबार्ड आपको, आपको कृषि स्टार्टअप लगाने हैं तो नाबार्ड आपको वित्त पोषित करेगी। नाबार्ड आपको क्या करेगी दोस्तों, क्या करेगी, फाइनेंस प्रोवाइड कराएगी आपको अगर एग्रीकल्चर और रूरल एंटरप्राइज में स्टार्टअप तैयार करने हैं दोस्तों। तो ये था आपका ऑल ओवर एग्रीकल्चर डेवलपमेंट, कृषि एग्रीकल्चर डेवलपमेंट दोस्तों। देखो ये देखो आप डेटा देख सकते हो राइस एंड वीट का, enhance procurement to support higher distribution during pandemic. तो कितना बड़ा है कितना घटा है राइस और वीट का कंपैरिजन आप देख सकते हो। और उसके बाद record food grain production in million tons देख सकते हो कितना है। फोर्थ जो एग्जी एस्टिमेटेड ईयर है उसमें देख सकते हो, ठीक है। तो ये सारा देख सकते हो आप। अब आते हैं देखो दोस्तों, केन बेतवा लिंक, नदियों को जोड़ना बहुत ज़रूरी हो गया है। केन बेतवा लिंक प्रोजेक्ट का क्रियान्वयन जिससे 9.1 लाख हेक्टेयर कृषि भूमि सिंचाई होगी दोस्तों। बासठ लाख लोगों के लिए पेयजल यानी कि पानी की सुविधा होगी और करीब 103 मेगावाट विद्युत उत्पादन का लाभ मिल सकता है दोस्तों। केन बेतवा लिंक में कितने रुपए डाले इन्होंने, 1400 करोड़ रुपए केन बेतवा लिंक में इन्होंने इम्प्लीमेंट करने के लिए दिए हैं, इस प्रोजेक्ट को लिंक करने के लिए दिए हैं दोस्तों, ठीक है। तो इसमें बताया नौ दशमलव जीरो आठ यानी कि नौ दशमलव करीब एक लाख हेक्टेयर आप फार्मर्स के लिए इरिगेशन रिसीव हो सकती है केन बेतवा लिंक के थ्रू, ये बेनिफिट हो सकता है। ऐसी ही पांच और परियोजनाएं क्रियान्वयन की प्रक्रिया में है, यानी कि ऐसी करीब पांच और परियोजनाएं दोस्तों क्या की जाएंगी, आगे इम्प्लीमेंट की जाएंगी दोस्तों। आप देख सकते हो दोस्तों पांच और परियोजनाएं कौन कौन सी है मैं बताऊंगा आपको। देखो resilient growth in agri sector में आप परसेंटेज देख सकते हो, 2016-17 में 6.8% था, 17-18 में 6.6%, 18-19 में गिरा। आप देख सकते हो 2021-22 के लिए 3.9% है। ये एग्री सेक्टर का ग्रोथ रेट है दोस्तों, कितना, 3.9%, ठीक है। अब हम बात करेंगे आगे शिक्षा की, शिक्षा के तौर तरीकों में क्या सॉरी शिक्षा के तौर तरीकों के लिए क्या लेके आए हैं दोस्तों, क्या बोला, क्या होगा, का बा। अब देखते हैं का बा होगा शिक्षा में, देखते हैं दोस्तों।
दोस्तों एजुकेशन के लिए गुणवत्ताप्रद शिक्षा का सार्वभौमिकरण किया जाएगा। यानी अगर बात करें तो one class one TV channel कार्यक्रम के तहत 200 टीवी चैनलों पर दिखाया जाएगा। यानी आप ई पी एम ई विद्या, यह ई विद्या, इसके तहत 200 चैनलों को लगाया जाएगा, यानी एक्सपेंड किया जाएगा। जो 12 चैनल थे उनको 200 चैनल तक रखा जाएगा, यानी 200 चैनल कर दिए जाएंगे, जो कि one class one TV channel कार्यक्रम के तहत आप कोई भी क्लास अपने चैनल को लगाकर मतलब टीवी पर पीएम ई विद्या के तहत देख सकते हो दोस्तों, ठीक है। वहीं दूसरा है महत्वपूर्ण चिंतन कौशल और उत्प्रेरक शिक्षण परिवेश को बढ़ावा देने के लिए आभासी प्रयोगशालाएं यानी कि वर्चुअल लैब्स बनेंगी और कौशल परख ई प्रयोगशालाएं, कौशल परख यानी कि स्किलिंग ई लैब्स को है उनको सेटअप किया जाएगा दोस्तों, ठीक है। वहीं एक डिजिटल विश्वविद्यालय की स्थापना की जाएगी जिसमें विश्व स्तरीय गुणवत्तापद सार्वभौमिक शिक्षा प्रदान की जाएगी, ये हाई क्वालिटी मिलेगी आप उसको। उसके बाद एक और डिजिटल टीचरों के माध्यम से उच्च गुणवत्ताप्रद ई विषय वस्तु यानी कि ई कंटेंट जो है उपलब्ध कराया जाएगा। E content will be developed for delivery through digital teachers दोस्तों। ये था शिक्षा के क्षेत्र में क्या क्या है इस बार के फाइनेंस बजट में दोस्तों, ठीक है। का बोलबा तो का होगा तो आप देख रहे हो, ठीक है, हल्ला होगा। अब नेक्स्ट बढ़ते हैं कौशल विकास की ओर, ठीक है। कौशल विकास में क्या हुआ है, ये होगा ऑनलाइन ट्रेनिंग को बढ़ावा देने के लिए कौशल एवं आजीविका हेतु डिजिटल इकोसिस्टम तैयार किया जाएगा दोस्तों। देखिए देश स्टेक ई पोर्टल के थ्रू आपको क्या है बढ़ावा दिया जाएगा। और दूसरा है ड्रोन एज ए सर्विस के लिए ड्रोन शक्ति की सुविधा हेतु स्टार्टअप को बढ़ावा दिया जाएगा दोस्तों। जैसे आपने देखा होगा कि टेली मेडिसिन को घर घर पहुंचाया जाएगा ड्रोन के थ्रू, जैसे तेलंगाना ने, तेलंगाना सरकार ने टेली मेडिसिन को ड्रोन के थ्रू यानी कि जो मेडिसिन प्रोवाइड कराई थी होम डिलीवरी की तरह दोस्तों। तो इस तरह के स्टार्टअप शुरू किए जाएंगे स्किल डेवलपमेंट में दोस्तों। अब बात करते हैं स्वास्थ्य की, ठीक है। हेल्थ में दोस्तों क्या होगा, नेशनल डिजिटल हेल्थ इकोसिस्टम को लागू किया जाएगा, ठीक है। दूसरा गुणवत्ताप्रद परामर्श के लिए एक national tele mental health programme को शुरू किया जाएगा, यानी कि national tele mental health programme for quality mental health counselling and care service to be launch दोस्तों। वहीं एकीकृत कार्यक्रम के तहत मिशन शक्ति, मिशन वात्सल्य, सक्षम आंगनवाड़ी और पोषण 2.0 यानी कि 2.0 को शुरू किया जाएगा। यानी कि ये चार परियोजनाएं पहले से हालांकि चल रही हैं, लेकिन एकीकृत इंटीग्रेटेड कार्यक्रम के तहत इन योजनाओं को लाया जाएगा। कौन कौन सी? मिशन शक्ति, मिशन वात्सल्य, सक्षम आंगनवाड़ी और पोषण 2.0 यानी कि जो न्यूट्रिएंट प्रोवाइड कराता है लैक्टेटिंग मदर वगैरह को, गर्ल्स को, चाइल्ड को, तो ये पोषण 2.0 वही अभियान है जो लास्ट टाइम चलाया गया था दोस्तों।
दो लाख आंगनबाड़ियों को सक्षम आंगनबाड़ियों में समुन्नयन किया जाएगा, इनको उसमें कन्वर्ट किया जाएगा दोस्तों। अब देखो आउटले समझो कि किस सक्षम में कितना है, और तो दो लाख आंगनबाड़ी को क्या अपग्रेड किया जाएगा दोस्तों, ठीक है। अब देखो सक्षम योजना में दोस्तों इनका इस बार का जो बजट आउटले है, इनकी बजट एस्टिमेटेड जो है वो है बीस हज़ार दो सौ तिरसठ करोड़ रुपए। सबसे ज़्यादा सक्षम योजना में ही लेके आए हैं। उसके बाद पीएम पोषण अभियान में लेके आए हैं ये दोस्तों कितना, जो पोषण अभियान है <coughs> टू पॉइंट टू, उसमें दस हज़ार दो सौ चौंतीस करोड़ रुपए। मिशन शक्ति में है चौदह सौ बहत्तर यानी एक हज़ार चार सौ बहत्तर करोड़ रुपए, और सॉरी मिशन वात्सल में और मिशन शक्ति में है तीन हज़ार एक सौ चौरासी करोड़ रुपए। कितना है? तीन हज़ार एक सौ चौरासी करोड़ रुपए का आउटले तैयार किया है दोस्तों हेल्थ सेक्टर में, ठीक है। और दो लाख आंगनबाड़ी को आपने देखा ये क्या है, two lakh anganwadi is to be upgraded, उनको अपग्रेड किया जाएगा, समन्वयन किया जाएगा उनका, ठीक है। नेक्स्ट बढ़ते हैं, सभी समावेशी कल्याण पर ध्यान का केंद्रण, यानी कि ऑल इंक्लूसिव पर, कैसे ऑल इंक्लूसिव वेलफेयर पर क्या इन्होंने सेंट्राइज किया है दोस्तों। देखो दोस्तों सबसे पहले हर घर नल से जल जो योजना चलाई हुई थी उसमें दो हज़ार बाईस तेईस में तीन दशमलव आठ करोड़ परिवारों को कवर किया जाएगा दोस्तों। हर घर नल से जल योजना में कितने, तीन दशमलव आठ करोड़ परिवारों को कवर किया जाएगा दोस्तों। तो दोस्तों पीएम आवास योजना जो दो हज़ार बाईस तक कंप्लीट होना था, उसकी डेडलाइन भी दो हज़ार बाईस ही है, उसमें अस्सी लाख घरों का निर्माण कार्य पूरा किया जाना है दोस्तों। तो इसके लिए कितने रुपए लगाए गए, अड़तालीस हज़ार करोड़ रुपए आवंटित किए गए। अड़तालीस हज़ार करोड़ रुपए पीएम आवास योजना के लिए, यानी कि अस्सी लाख घरों का निर्माण कार्य पूरा करने के लिए आवंटित किए गए हैं दोस्तों। उसके बाद है पीएम डिवाइन योजना, यानी पीएम डिवाइन से मतलब है उत्तर पूर्व में आवश्यकता आधारित अवसंरचना एवं सामाजिक विकास के लिए धन। पीएम डिवाइन मतलब होता है prime minister's development initiative for north east region, यानी कि नॉर्थ ईस्ट रीजन के लिए दोस्तों ये infrastructure fund, social development projects north east के लिए नई स्कीम इसमें, जैसे मैं बता रहा हूँ, आधारित अवसंरचना एवं सामाजिक विकास के लिए धन प्रोवाइड किया गया है। इनिशियली अगर एलोकेशन देखा जाए तो ये पंद्रह सौ करोड़ रुपए है, एक हज़ार पाँच सौ करोड़ रुपए क्या है उसके लिए, किसके लिए, महत्वाकांक्षी ब्लॉक कार्यक्रम, महत्वाकांक्षी जिलों के पिछड़े हुए ब्लॉकों के विकास के लिए पंद्रह सौ करोड़ रुपए क्या किया गया दोस्तों, क्या किया गया है, अलॉट किया गया दोस्तों। वहीं वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम जो है विकास से संचित, सॉरी संचित नहीं वंचित पूर्वी सीमा के गांव के विकास के लिए चाहिए। तो वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम है जिसे बोलते हैं वीवीपी, ये जो प्रोग्राम है दोस्तों बॉर्डर जो विलेज है यानी कि बॉर्डर के पास जो विलेजेस हैं लाइक उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, पंजाब, राजस्थान और मणिपुर, नागालैंड और इस तरीके से सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश, चाइना और पाकिस्तान और इधर इधर चारों तरफ से जो घिरे हुए हैं उनमें वाइब्रेंट विलेज प्रोग्राम चलाएगा, चलाया जाएगा, जिसमें क्या होगा, बॉर्डर के पास जितने भी विलेज हैं उनको डेवलप किया जाएगा। ठीक है, जो वंचित हैं विकास से उनको क्या है, विकसित किया जाएगा दोस्तों। ठीक है, डाकघरों के द्वारा डिजिटल बैंकिंग यानी कि शत प्रतिशत जो हंड्रेड परसेंट डाकघरों में आधारभूत बैंकिंग व्यवस्था की जाएगी। वहीं डिजिटल पेमेंट्स के लिए दोस्तों अनुसूचित वाणिज्य बैंक यानी कि कॉमर्शियल बैंक, शेड्यूल कॉमर्शियल बैंकों के द्वारा पिचहत्तर जिलों में पिचहत्तर डिजिटल बैंकिंग यूनिट्स की स्थापना की जाएगी। आप कहोगे कि पिचहत्तर जिलों में पिचहत्तर क्यों? दोस्तों अमृत महोत्सव के थ्रू पिचहत्तर साल 2022 में कंप्लीट होने जा रहे हैं, इसलिए डिजिटल पेमेंट को लागू करने के लिए पिचहत्तर जिलों में पिचहत्तर डिजिटल बैंकिंग यूनिट्स की स्थापना की जाएगी। सौ परसेंट के लिए डेढ़ लाख पोस्ट ऑफिस बनाए जाएंगे, जैसा कि बताया मैंने। और आपने देखा कि जो शेड्यूल कॉमर्शियल बैंक हैं जिसमें पिचहत्तर seventy five digital banking units होंगी इन सेवेंटी फाइव डिस्ट्रिक्ट्स में दोस्तों। ठीक है, तो ये था सारा कुछ जो ऑल इंक्लूसिव ग्रोथ रेट पे था दोस्तों, सारा कुछ मैंने बताया। अब आगे बढ़ते हैं, एमएसएमई सेक्टर की बात करते हैं। तो दोस्तों एमएसएमई की बात करें, micro small and medium enterprises की। देखो विभिन्न जो पोर्टल्स हैं उनको इंटरलिंक किया जाएगा, यानी कि जैसे उद्यम, उद्यम है, ई श्रम, N C S and Aseem, A S double E M, Aseem, जो इन पोर्टल्स हैं इनको क्या इंटरलिंक किया जाएगा आपस में दोस्तों। ठीक है, वहीं 130 लाख एमएसएमई जो है वो प्रोवाइड कराएंगे एडिशनल क्रेडिट किसके अंडर में, ई सी एल जी एस, यानी कि ई सी एल जी एस को लागू करना और हॉस्पिटलिटी और संबंधित उद्यमों पर विशेष ध्यान दिया जाएगा। ई सी एल जी एस क्या है दोस्तों? ई सी एल जी एस ये है, एक मिनट, एस ये है an emergency credit link guarantee scheme, ये है ई सी जी एस। इसको एक्सटेंड करके कहाँ किया है, मार्च 2023 तक, यानी कि मार्च 2023 तक एमएसएमई के अंडर में इसको क्या है, एक्सटेंड किया गया है दोस्तों। वहीं C G T M S E को पुनरुद्धार किया गया है दोस्तों। किसको? C G T M S E का पुनरुद्धार, यानी इसको दोबारा से लाया गया है। दो, दो लाख करोड़ रुपए एडिशनल क्रेडिट होगा माइक्रो और स्मॉल एंटरप्राइजेज में, किसके अंदर में, C G T M S E credit guarantee trust for micro and small enterprises का, उसको रिवैम्प किया गया, यानी कि दोबारा से पुनरुद्धार किया गया। एमएसएमई के कामकाज को बढ़ावा देने के लिए और उसमें तेज़ी लाने के लिए आर ए एम पी क्या है, raising and accelerating MSME performance programme, उसमें 6000 करोड़ रुपए का आउटले, यानी कि किसने बजट में 6000 करोड़ रुपए एलोकेट किए गए हैं R A एम पी के लिए, यानी कि raising and accelerating MSME performance programme के लिए। इस कार्यक्रम को अभी लागू किया जाना है दोस्तों एमएसएमई के कामकाज को बढ़ावा देने के लिए, ठीक है। ये ऑल ओवर एमएसएमई का कामकाज हो गया, यानी कि विभिन्न जो पोर्टल हैं उनको इंटरलिंक किया जाएगा, लाइक उद्यम, ई श्रम, एन सी एस एंड असी, ठीक है। वहीं 130 लाख जो एमएसएमई है उनको एडिशनली क्या है, emergency credit link guarantee schemes के अंदर एडिशनल क्रेडिट <clears throat> प्रोवाइड किया जाएगा। और ई सी एल जी एस की जो डेट है वो कितनी है, मार्च 2023 एक्सटेंड करके कर दिया गया है, ठीक है। और इसके अंदर में करीब पचास हज़ार करोड़ रुपए एक्सपेंड किए जाएंगे। पाँच कर कितने कवर होगा टोटल, पाँच लाख करोड़ का, किसके, ई सी एल जी एस की बात कर रहा हूँ, ठीक है दोस्तों। वहीं सी जी टी एम एस सी में क्या बताया मैंने, इसमें दो लाख करोड़ एडिशनली क्रेडिट दिया जाएगा। और ये रैंप का बताया, इस प्रोग्राम में छः हज़ार करोड़ रुपए को क्या किया, अलॉट किया गया है एमएसएमई की परफॉर्मेंस को तेज करने के लिए। ये था ऑल ओवर एमएसएमई के बारे में दोस्तों, ठीक है। अब आते हैं पीएलआई पे, उत्पादकता संवर्धन एवं निवेश, इसको बोलते हैं PLI, production linked incentive schemes. अब इसमें क्या है दोस्तों, उत्पादकता संवर्धन एवं निवेश में नंबर एक ease of doing business two point O लाया गया है, ठीक है। दूसरा विश्वास आधारित शासन, आईटी सेतुओं के माध्यम से केंद्र एवं राज्य स्तरीय प्रणालियों का समीकरण किया जाएगा, यानी इंटीग्रेट किए जाएंगे। प्रवेश पोर्टल के क्षेत्र का विस्तार किया जाएगा, ठीक है, जो प्रवेश पोर्टल है उसको। दूसरा भू दस्तावेज जो लैंड रिकॉर्ड्स हैं, जैसे मैंने बताया कि आईटी आधारित प्रबंधन हेतु unique land passport identification number दिया जाएगा, ठीक। उसके बाद कंपनियों के स्वैच्छिक समापन के लिए सी पेस की स्थापना की जाएगी, उनके स्वैच्छिक समापन के लिए सी पेस की स्थापना की जाएगी। सरकारी अधिप्राप्ति में end to end online system और सिक्योरिटी बॉन्ड का उपयोग होगा। ए वी सी जी प्रोत्साहन कार्यबल मिलेगा। पी एल आई स्कीम के अंतर्गत फाइव जी को समर्थन, यानी कि जो फाइव जी टेक्नोलॉजी है उसको समर्थन दिया जाएगा दोस्तों। उसके बाद उद्योग, स्टार्टअप्स और एकेडमिया के लिए रक्षा अनुसंधान एवं विकास का प्रारंभ किया जाएगा। ये होगा इस प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम के अंदर में दोस्तों। ईज ऑफ लिविंग में क्या है, ईज ऑफ लिविंग में देख सकते हो चिपयुक्त, यानी कि अगर बात करें ई पासपोर्ट को जारी किया जाएगा सारे लोगों के लिए, पुराने टाइम से चल रहा है, यानी सभी के पास ई पासपोर्ट होगा दोस्तों। वहीं भवन उपनिर्मियों को आधुनिकीकरण किया जाएगा जो लैंड रिकॉर्ड्स वगैरह हैं। शहरी नियोजन के लिए स्कीम को का स्कीम जो है उनका क्रियान्वयन और संक्रमण उन्मुखी विकास किया जाएगा। शहरी नियोजन के लिए उत्कृष्टता केंद्रों की स्थापना की जाएगी। वहीं शहरी क्षेत्रों में दोस्तों चार्जिंग स्टेशनों स्टेशनों की स्थापना के विकल्प के रूप में बैटरी स्वैपिंग नीति को लागू करना जाएगा, यानी बैटरी स्वैपिंग नीति भी लागू कर दी गई है, ये वाली पॉलिसी भी लागू कर दी गई है दोस्तों, ठीक है।
आप देख सकते हो एलोकेशन अंडर पीएलआई स्कीम्स में क्या क्या है। Telecom <coughs> sorry telecom and network production में कितना लाया गया है ये लोग, पाँच सौ अट्ठाईस करोड़ रुपए। Large scale electronics and IT में तिरपन पाँच हज़ार तीन सौ करोड़ रुपए और फार्मास्यूटिकल में सोलह सौ उनतीस करोड़ रुपए इन्होंने क्या है इन्वेस्ट किया है दोस्तों, एलोकेट किया है इन स्टार्टअप्स में, समझ रहे हैं आप। अब आते हैं निवेश का वित्त पोषण क्या है। तो देखो दोस्तों, ये दो हज़ार बाईस तीस में निजी निवेश और मांग को बनाए रखने के लिए सार्वजनिक निवेश किया जाएगा, ठीक है। आप देख सकते हो प्रायोरिटाइजिंग, प्रायोरिटाइजिंग कैपिटल एक्सपेंडिचर, ये जो ब्लू वाला एक कैपिटल एक्सपेंडिचर है यानी कि टोटल एक्सपेंडिचर, और ये है रेड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर या टोटल एक्सपेंडिचर की बात कर रहा है, देख सकते हो आप। उसके बाद दो हज़ार बाईस तेईस से आरबीआई के द्वारा डिजिटल रुपए का संचरण यानी कि जो भी इकोनॉमी है उसको डिजिटलाइज करने के लिए है, ठीक है। अब बात करते हैं संसाधनों को कैसे जुटाना है, समझो, यानी कि उदीयमान क्षेत्रों के लिए सम्मिश्रित वित्त लिया जाएगा। उद्यम पूंजी और निजी इक्विटी निवेश के द्वारा निवेश में सहायता परक उपाय किए जाएंगे। डेटा सेंटर्स और एनर्जी स्टोरेज सिस्टम के लिए अवसंरचनात्मक स्थिति तैयार की जाएगी। हरित अवसंरचना यानी कि ग्रीन इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए संसाधनों को जुटाने हेतु ग्रीन बॉन्ड्स जारी किए जाएंगे दोस्तों। ऐसे संसाधनों को आप जुटा पाएंगे, ये ऐसा बताया गया है बजट में। वहीं राज्यों को और अधिक वित्तीय गुंजाइश प्रदान करी जाएगी। पूंजीगत निवेश के लिए राज्यों को वित्तीय सहायता की स्कीम के लिए वर्धित प्रवाह किया जाएगा। और दो हज़ार बाईस तेईस में राज्यों के लिए जीएसडीपी यानी ग्रॉस स्टेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट के चार प्रतिशत के राजकोषीय घाटे की अनुमति दी जाएगी, जिनमें से जीरो दशमलव पाँच प्रतिशत विद्युत क्षेत्रीय सुधार से संबंधित होगा दोस्तों, ठीक है। ये एलोकेशन आप देख सकते हो, ठीक है, आप सारी चीज़ें समझ सकते हो। अब मैं बताऊं आपको क्या है एक्चुअल में, समझो। अब बात करते हैं कर प्रस्ताव की। <coughs> उससे पहले दोस्तों एक चीज़ और मैं बताना चाहता हूँ, कर प्रस्ताव को बताने से पहले अभी समझो क्या है। टोटल BUDGET हमारा एक्चुअल में कितना है, टोटल जो एक्सपेंडिचर है दो हज़ार बाईस तेईस का वह उनतालीस दशमलव चार पाँच लाख करोड़ रुपए, यानी कि thirty nine point four five lakh crore रुपए टोटल एक्सपेंडिचर है, जिसमें से टोटल जो रिसीट हैं या अदर देन बोरोइंग है वो कितनी है, बाईस लाख बाईस दशमलव आठ चार लाख करोड़ रुपए। कितनी है, बाईस दशमलव आठ चार लाख करोड़ रुपए हैं दोस्तों। और जो फिस्कल डेफिसिट है वो क्या है करंट ईयर का, यानी सिक्स पॉइंट नाइन परसेंट है हमारी जीडीपी का, और बजट एस्टिमेट का अगेंस्ट कितना, सिक्स पॉइंट एट परसेंट दोस्तों।
और वहीं जो फिस्कल डिफिसिट करंट ईयर की बात की है मैंने, जो फिस्कल डिफिसिट है जो 2022-23 के लिए रखा गया है वह six point four percent of GDP. हमारी जीडीपी का 6.4% फिस्कल डिफिसिट 2022-23 के लिए एस्टिमेट किया गया है। ठीक है, ये सारी बातें हो गई। अब पूरा Budget भी समझ गए आप। अब समझो है क्या। अब प्राइमरी डिफिसिट जो है दोस्तों 2022-23 के लिए है वो कितना है? प्राइमरी डेफिसिट है 2.8% ऑफ जीडीपी का। ध्यान रखना, ये पूछ सकता है क्वेश्चन कहीं भी। ठीक है, प्राइमरी डेफिसिट कितना है? यह 2.8% ऑफ our GDP. वहीं इफेक्टिव रेवेन्यू डेफिसिट जो है वो कितना है? वो है 2.6% of our GDP, effective revenue deficit. वहीं रेवेन्यू डेफिसिट कितना है, जो आरडी है, वो है 3.8% ऑफ our GDP. और एफडी कितना है, इनकी फिस्कल डेफिसिट कितना है? 6.4% ऑफ our GDP दोस्तों। ठीक है, ये सारी चीज़ें आपको कहीं ना कहीं एग्जाम में पूछ सकता है, इसलिए ध्यान रखिएगा। अब आते हैं दोस्तों पार्ट बी पर, कर का प्रस्ताव यानी कि टैक्स किस तरीके से। ये पार्ट बी है, वो ए था। ठीक है, यानी कि अगर किसी पॉलिसी को स्टेबल या प्रेडिक्टेबल रखना है तो टैक्स रिजीम के बारे में जानना पड़ेगा। गलतियों को ठीक करने के लिए करदाताओं को 2 वर्ष के भीतर अद्यतन रिटर्न दायर कर सकने की अनुमति देना, विकलांग व्यक्तियों के लिए कर में राहत देना और सहकारी समितियों के लिए वैकल्पिक न्यूनतम कर दर और अधिभार में कमी करना शामिल है दोस्तों। वहीं राज्य सरकार के कर्मचारियों के लिए एनपीएस खाते में कर्मचारियों को कर कटौती सीमा को बढ़ा दिया है एनपीएस खाते में दोस्तों। ठीक, वहीं कर संबंधित प्रोत्साहन देने के लिए जो पात्र स्टार्टअप हैं के लिए हैं, जो पात्रित हैं, उनको शामिल करने के लिए उनकी टाइम पीरियड यानी कि उनकी अवधि को बढ़ाना। वहीं आवासीय परिसंपत्तियों के अंतरण से जो होने वाली आय है उस पर 30% का कर लगाना जो वर्चुअल होती है। बार बार की अपीलों से निजात पाने के लिए मुकदमेबाजी के बेहतर प्रबंधन यानी कि बेहतर मैनेजमेंट करना दोस्तों, ये सारी चीज़ें इंक्लूड हैं। और दूसरा, आय या लाभ पर लगने वाले किसी भी सरचार्ज या किसी भी सेस यानी उपकर को व्यापारिक व्यय ना माना जाए, वो कोई व्यापारिक आपका एक्सपेंडिचर नहीं है, उसको नहीं माना जाएगा दोस्तों। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें हो गई। आप समझो बियॉन्ड जीएसटी कलेक्शन ड्यूरिंग 2021-22 का, कोविड की जो सेकेंड वेव थी उसमें गिरा है, इसको थोड़ी इस तरीके से आया है, नेशनल लॉकडाउन के बाद इस तरीके से आप देख सकते हो पूरा। और अगर देखा जाए तो जीएसटी कलेक्शन सबसे ज़्यादा हुआ है इस बार और सालों की अपेक्षा दोस्तों।
देखो दोस्तों जीएसटी का जो फर्स्ट फर्स्ट वेव आया था नेशनल लॉकडाउन का, वहाँ पर कितनी बुरी तरीके से ये जो है जीएसटी कलेक्शन गिर गया था। अभी थोड़ा अप्रैल के बाद से सुधार आया, अप्रैल में बहुत ज़्यादा कलेक्शन हुआ है सबसे ज़्यादा। अगर देखा जाए तो अप्रैल 2021 में सबसे ज़्यादा जीएसटी कलेक्शन हुआ है दोस्तों। वहीं 21 अगस्त में वगैरह में, जून सॉरी जून 2021 अगस्त में सब बढ़ता गया, इस तरीके से यहाँ पे आ गया। अभी रिसेंटली जनवरी 2022 में 1.4 लाख करोड़ का कलेक्शन हुआ है जीएसटी रिजीम का दोस्तों। तो ये अच्छी खबर है, हमारे पास गवर्नमेंट के पास पैसा है, वो उसको लगा सकती है संसाधनों में, ठीक है। अभी समझिए, विशेष आर्थिक जोनों में जो स्पेशल इकोनॉमिक जोन है उसमें सीमा शुल्क प्रशासन को पूरी तरह आईटी संचालित किया जाएगा दोस्तों। यानी कि वो 30 सितंबर 2022 तक उसको क्या है, नेशनल पोर्टल के साथ आईटी ड्रिवन कर देंगे, फुली आईटी ड्रिवन कर देंगे दोस्तों, ठीक है। वहीं पूंजीगत माल और परियोजना आयातों में रियायती दरों को धीरे धीरे समाप्त कर दिया जाएगा और 7.5% की आसान टैरिफ कर लगाया जाएगा, यानी कि जो टैरिफ की कर होगी 7.5% मॉडरेट होगी मेक इन इंडिया के तहत दोस्तों। वहीं सीमा शुल्क छूट की समीक्षा और टैरिफ का सरलीकरण किया जाएगा। घरेलू इलेक्ट्रॉनिक्स विनिर्माण में सुविधा प्रदान करने हेतु ग्रेडेड दर संरचना को लागू करने के लिए सीमा शुल्क की दरों में संशोधन किया जा रहा है दोस्तों। भारत में विनिर्मित कृषि क्षेत्र के उपस्करों और औजारों पर दी जाने वाली छूट की युक्ति संगत बनाना होगा। स्टील के कबाड़ पर भी सीमा शुल्क से छूट को लागू करना होगा। वहीं इंसिंक्रप एक्वाकल्चर के लिए जरूरी कतिपय इनपुट्स पर शुल्क में कटौती की जाएगी और अनब्लेंडेड ईंधन पर अतिरिक्त वितरण उत्पाद शुल्क लगाया जाएगा दोस्तों, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें टैक्स रिजीम थी दोस्तों। अब समझो रुपया कहाँ से आता है और कहाँ जाता है, ये आगमन कहाँ होता है और गमन क्या होता है दोस्तों, ये सारी चीज़ें हमने आपको बता दी। आप समझो सबसे ज़्यादा रुपया कहाँ से आता है, सबसे ज़्यादा रुपया आता है करीब सौ रुपये में से पैंतीस रुपये, यानी कि सौ परसेंट में से पैंतीस percent borrowing and other liabilities से आता है दोस्तों। कहाँ से? बोरोइंग एंड अदर लाइबिलिटीज से सबसे ज़्यादा पैसा आता है। उसके बाद नंबर दो पर जीएसटी की रिजीम से सोलह परसेंट और बोरोइंग एंड अदर लाइबिलिटी से पैंतीस परसेंट, ये नंबर एक पर है, ये नंबर दो पर। नंबर तीन पर इनकम टैक्स और नंबर तीन पर कॉर्पोरेशन टैक्स पंद्रह पंद्रह परसेंट के साथ है। और उसके बाद यूनियन एक्साइज ड्यूटी से सात परसेंट आता है। उसके बाद नॉन टैक्स रेवेन्यू से पाँच परसेंट और कस्टम से पाँच परसेंट आता है और दो परसेंट आता है नॉन डेप्ट टैक्स रेवेन्यू से, कैपिटल रिसीट से दोस्तों, ठीक है। ये था रुपये का आ, कि रुपये कहाँ से आता है। अब रुपया कहाँ जाता है, यानी कि इनमें कहाँ होता है खर्च, कहाँ होता है रुपया, ये समझो। ये होता है सबसे ज़्यादा रुपया खर्च होता है दोस्तों आपका इंटरेस्ट पेमेंट, जो ब्याज देना होता है सबसे ज़्यादा रुपया वहाँ खर्च होता है। उसके बाद होता है स्टेट को शेयर जो होता है उस टैक्सेस में उसको देना नंबर दो पर।
उसके बाद होता है सेंट्रल सेक्टर स्कीम्स में पंद्रह परसेंट रुपये जो सेंट्रल की सेक्टर स्कीम्स हैं। उसके बाद <coughs> फाइनेंस कमीशन और अदर ट्रांसफ़र होते हैं दस परसेंट के साथ। फिर सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम में नौ परसेंट के साथ, सब्सिडीज और डिफेंस दोनों आठ आठ परसेंट के साथ अदर एक्सपेंडिचर हो जाते हैं। तो इस तरीके से रुपया खर्च हो जाता है। तो आप ये स्लैब्स याद रखिएगा कि कहाँ पर कितना रुपया खर्च होता है, क्योंकि ये क्वेश्चन पूछ सकता है एग्जाम में कि रुपया कहाँ से सबसे ज़्यादा और सबसे कम आता है और सबसे ज़्यादा और सबसे कम कहाँ जाता है। ठीक है, Budget को एक नज़र में देखा जाए दोस्तों तो ये है, आप देखो पूरा Budget जो 2022-23 का दो तरीके का Budget होता है, Budget एस्टिमेटेड और आर रेवेन्यू एस्टिमेटेड, बीई और आरई होता है। Budget एस्टिमेशन होता है कि पूरी साल का Budget को एस्टिमेट करके लगाया जाता है, यानी कि पूरी साल कितना Budget यानी कितना खर्चा किया जा सकता है। और रिवाइज एस्टिमेट होता है कि जो पूरी साल के एंड में, जो फाइनेंशियल ईयर है उसके एंड में रिवाइज किया जाता है कि भैया कितना खर्चा हुआ और कितना एलोकेशन हुआ और कितनी चीज़ें एक्सपेंडिचर में गई, तो वो रिवाइज एस्टिमेट होता है। अब एक नज़र में देखो कि ये है रेवेन्यू रिसीट और ये है कैपिटल रिसीट। तो Budget 2022-23 की जो Budget एस्टिमेटेड रेवेन्यू रिसीट है वो करीब 22 लाख करोड़ रुपए के आसपास है दोस्तों। कितनी? 22 लाख करोड़ के आसपास है। वहीं कैपिटल रिसीट कितनी है? 27 लाख करोड़ के आसपास, सॉरी 17 लाख करोड़ के आसपास। तो टोटल मिला के हमारा Budget कितना हो गया? उनतालीस दशमलव चार पाँच लाख करोड़ रुपए का Budget है दोस्तों। करीब चार दशमलव छः परसेंट कुछ ऐसा बढ़ा है। वही रेवेन्यू एक्सपेंडिचर देखो तो कितना है दोस्तों इस बार का 31 लाख यानी कि अप्रोक्स 32 लाख है। और वहीं इफेक्टिव कैपिटल एक्सपेंडिचर देखोगे तो कितना है, करीब 10 लाख, साढ़े दस लाख करोड़ के आसपास है इफेक्टिव कैपिटल एक्सपेंडिचर इस साल के लिए दोस्तों। ये Budget एस्टिमेशन के थ्रू है दोस्तों। अब देखो प्रमुख योजनाओं के लिए आवंटन, ये बहुत ज़रूरी है, क्वेश्चन डायरेक्ट पूछ लेता है। देखो नेशनल हेल्थ मिशन में कितना पैसा खर्च किया, 2021-22 के रिवाइज एस्टिमेशन में चौंतीस हज़ार नौ सौ सैंतालीस करोड़ रुपए खर्च किया गया दोस्तों। नेशनल हेल्थ मिशन की बात हो रही है। वहीं इस साल जो Budget एस्टिमेट हुआ है 2022-23 के लिए उसमें सैंतीस हज़ार आठ सौ करोड़ रुपए खर्च किया जाएगा दोस्तों। वहीं जल जीवन मिशन की बात करें, इस बार जो 2022-23 के Budget में साठ हज़ार करोड़ रुपए दोस्तों, और 21-22 का आर ई जो है रिवाइज एस्टिमेशन में पैंतालीस हज़ार ग्यारह करोड़ रुपए खर्च किया जा चुका है। और वहीं नेशनल एजुकेशन मिशन की बात करें दोस्तों तो इसमें 2021-22 में कितना था, तीस हज़ार सात सौ छियानवे करोड़ रुपए, और इस बार 2022-23 का Budget एस्टिमेशन है उनतालीस हज़ार पाँच सौ तिरपन करोड़ रुपए। वहीं प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना में चौदह सौ करोड़ रुपए खर्च, चौदह हज़ार करोड़ रुपए, इस बार उन्नीस हज़ार करोड़ रुपए खर्च किया जा चुका है। पीएम किसान में पिछली बार सड़सठ हज़ार पाँच सौ करोड़ रुपए था, इस बार पाँच सौ करोड़ बढ़ा के अड़सठ हज़ार करोड़ रुपए कर दिया है दोस्तों। ठीक है, वहीं आत्मनिर्भर भारत रोजगार योजना का देखो, पिछली बार पाँच हज़ार करोड़ रुपए था, इस बार चौदह सौ करोड़ रुपए बढ़ा के छः हज़ार चार सौ करोड़ रुपए कर दिया है। प्रधानमंत्री स्वास्थ्य सुरक्षा योजना में पिछली बार चौहत्तर सौ करोड़ रुपए था, इस बार दस हज़ार करोड़ रुपए कर दिया है। अब मंत्रालयवार आवंटन देखो भैया, किस मंत्रालय को कितना रुपया दिया है। सबसे पहले समझो कि डिफेंस मिनिस्ट्री को कितना पैसा दिया, सबसे ज़्यादा पैसा डिफेंस मिनिस्ट्री को दिया है। यह है करीब बावन लाख पाँच लाख पच्चीस हज़ार एक सौ छियासठ पॉइंट कुछ, ठीक है, पाँच लाख पच्चीस हज़ार के ऊपर मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस को सबसे ज़्यादा दिया है। नंबर दो पर है ministry of consumer affair food and public distribution में करीब सवा सवा दो लाख करोड़ रुपए, यानी कि दो लाख सत्तर हज़ार छः सौ चौरासी करोड़ रुपए, ये डेटा याद रखना। उसके बाद नंबर तीन पर है दोस्तों ministry of road transport and highway, एक लाख निन्यानवे हज़ार एक सौ सात दशमलव सात एक करोड़ रुपए। उसका मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर में एक लाख पचास हज़ार सात सौ छिहत्तर करोड़ रुपए। उसके बाद मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे में एक लाख चालीस हज़ार तीन सौ सड़सठ करोड़ रुपए। उसके बाद मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट में एक लाख अड़तीस हज़ार दो सौ तीन करोड़ रुपए। उसके बाद ministry of agriculture and farmer welfare में एक लाख बत्तीस हज़ार पाँच सौ तेरह पॉइंट छः दो करोड़ रुपए। और ministry of chemical and fertilizers में एक लाख सतहत्तर हज़ार सॉरी एक लाख सात हज़ार सात सौ पंद्रह पॉइंट तीन आठ करोड़ रुपए। और मिनिस्ट्री ऑफ कम्युनिकेशन में दिया है दोस्तों कितना, एक लाख पाँच हज़ार चार सौ छः दशमलव आठ दो करोड़ रुपए अलॉट किया है। ये हुआ था आपका मंत्रालय वाले मिनिस्ट्री वाइज आवंटन एलोकेशन। तो दोस्तों अब तक का सारा बजट हमने डिटेल कर दिया है, जो जितना बताना था सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें हमने आपको बता दी हैं एग्जाम पर्सपेक्टिव से। I hope एक भी क्वेश्चन आपका इस क्वेश्चन से नहीं, सॉरी इससे नहीं छूटेगा, सारी चीज़ों को हमने इसमें से ले लिया दोस्तों, ठीक है। आप देख सकते हो और बता सकते हो। अगर वहीं बात करें तो विद द रिस्पेक्ट ऑफ दोस्तों प्लीज़ लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा वीडियो को, लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर अपने दोस्तों के साथ कीजिएगा और प्लीज़ सब्सक्राइब सॉरी सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। बेल आइकन पर क्लिक करके उसको क्लिक कीजिएगा और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Please like share and subscribe कीजिएगा and thank you for watching it and love you all.